साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, जैसा कि आपको पता है कि कंक्रीट टेक्नोलॉजी जो कि एक इलेक्टिव पेपर है आपका सेवन सेमेस्टर का, तो यहाँ पे 2021 में जो बिहार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है, जो कि पहले AKU था आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के अंतर्गत, तो वो एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाता था। लेकिन इस बार 2022 का जो एग्ज़ाम्स होगा 2023 में 8 मई से जो एग्ज़ाम्स होने वाली है, इसका एग्ज़ाम जो है बिहार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी जो है एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाने वाली है। तो ये जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाने वाली है, इसका प्रीवियस ईयर का पेपर का मैं कुछ क्वेश्चंस आपको करवा रहा हूँ, ताकि आपको जो है एक टॉपिक समझ में आ सके कि आखिर वो क्या होता है। कुछ लेक्चर्स भी मैंने जो है आपको प्रोवाइड किए हैं कंक्रीट से रिलेटेड। तो यहाँ पे बात करना है कि right natural light weight aggregate, natural light weight aggregate क्या होता है? तो एक तरीके का टाइप्स है हमारा एग्रीगेट का, जो कि डिराइव किया जाता है नेचुरल मटेरियल से, जिसका डेंसिटी जो है कम होता है। This type of aggregate is typically used in construction application where weight is a critical factor. जहाँ पे वेट जो है एक क्रिटिकल फैक्टर के तौर पे आ, होता है, उस कंडीशन में हम लोग जो है इस तरीके का एग्रीगेट जो है यूज करते हैं, such as manufacture of light weight concrete, जहाँ पे लाइट वेट कंक्रीट जो है मैन्युफैक्चर करते हैं। एक कॉमन एग्जांपल की बात किया जाए नेचुरल लाइट वेट एग्रीगेट का, तो वो है प्यूमिक, है ना। प्यूमिक क्या है? तो ये एक वोल्केनिक रॉक है जिससे फॉर्म होता है, है ना, वोल्केनिक रॉक से फॉर्म होता है। विच मोल्टेन लावा, जो मोल्टेन लावा होता है, is rapidly cooled and depressurised. जब रैपिडली कूल्ड होता है और डीप्रेशराइज्ड होता है तो उस कंडीशन में प्यूमिक जो है फॉर्म होता है, वोल्केनिक रॉक फॉर्म होता है। This rapid cooling creates a porous and light weight materials that can be crushed into a fine powder और यूज्ड एज लार्ज एग्रीगेट, है ना। ये जो रैपिड कूलिंग के कारण से ये इसमें क्या होता है, रॉक्स में पोरस होता है और लाइट वेट मटेरियल जो है ये हमारा होता है। तो जब इसको क्रश करते हैं और पाउडर के फॉर्म में यूज करते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है एग्रीगेट बन जाता है, जो और जो कि हल्का होता है। कैसा होता है? हल्का एग्रीगेट जो है हमारा होता है। अनदर एग्जाम्पल की बात किया जाए नेचुरल लाइट वेट एग्रीगेट का, तो वो है आपका एक्सपेंडेड सेल। एक्सपेंडेड सेल क्या होता है? ये वह मटेरियल होता है जो कि हीटिंग सेल से बनता है, To high temperature. High temperature पे जब हीटिंग सेल किया जाता है तब बनता है which causes it to expand and form a small light pellets. ये क्या करता है, जैसे जैसे एक्सपैंड होता है टेम्परेचर के कारण से तो स्मॉल फॉर्म में जो है टूटना स्टार्ट हो जाता है, मतलब बनना स्टार्ट हो जाता है और हल्का है ना, हल्का वजन वाला जो है पैलेट जो है ये बन जाता है। These pellets can be used as aggregates, और उस पैलेट्स का यूज जो है छोटे-छोटे जब टुकड़े बन जाते हैं तो उसका यूज जो है एज ए एग्रीगेट के तौर पे करते हैं कंक्रीट में, जो कि लाइट वेट होता है और फिलिंग मटेरियल के तौर पे इसका जो है यूज किया जाता है। अनदर, uh, नेचुरल मटेरियल्स की बात किया जाए जो कि लाइट वेट होता है, लाइट वेट के तौर पे यूज किया जाता है, उसमें आपका आता है पर्टाइल, uh, वर्मिकुलाइट या लाइट, लाइट वेट क्ले, ये भी हमारे जो है, अ, नेचुरल मटेरियल्स जो है हमारे होते हैं। These, uh, materials are typically processed to create light weight aggregate. इसका प्रोसेस इस, इसलिए किया जाता है, इसलिए प्रोजी, प्रोसेस्ड किया जाता है ताकि लाइट वेट एग्रीगेट जो है क्या किया जा सके, तैयार किया जा सके, जिसका लो डेंसिटी हो और हाई स्ट्रेंथ हो। माने डेंसिटी तो कम हो लेकिन स्ट्रेंथ क्या हो, ज़्यादा स्ट्रेंथ आपको जो है मिले। ओवरऑल अगर बात किया जाए, अ, नेचुरल लाइट, अ, वेट एग्रीगेट का, तो it is a important material in construction. Construction में ये एक इंपॉर्टेंट मटेरियल के तौर पे यूज किया जाता है and can help reduce the weight of structures. Structures का जो वेट है उसको रिड्यूस करता है while maintaining strength and durability. Durability और स्ट्रेंथ को मेंटेन करने में, अ, और ताकि वेट जो है स्ट्रक्चर्स का वो कम हो सके। ओके, जो हमारा एक्सपेंडेड क्ले था ये आपका लाइट वेट एग्रीगेट के तौर पे यूज़ किया जाता है। और ये बनता कैसे है, produced by heating clay to high temperature, है ना, क्ले को हीटिंग करते हैं हाई टेम्परेचर पे and then rapidly cool it, और अचानक उसको क्या करते हैं, रैपिडली जो है बहुत तेज़ी से उसको जो है ठंडा करते हैं। द रिजल्टिंग पैलेट्स, जो रिजल्टिंग, अ, जो छोटे-छोटे पार्ट्स जो बन जाते हैं उसमें वो लाइट वेट होता है और पोरस हमारा होता है विद हनी कॉम्ब जो स्ट्रक्चर्स होता है, हनी कॉम्ब स्ट्रक्चर देखोगे इस तरीके से जो है जुड़ा हुआ रहता है, है ना, हनी कॉम्ब स्ट्रक्चर्स के जैसा जो है होता है, जो कि प्रोवाइड करता है हमारा good insulations and sound absorption properties, जिसके अंदर एक गुड इंसुलेशंस होते हैं और साउंड एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टीज़ भी जो है हमें प्रोवाइड करता है।
परलाइट के बारे में बात किया जाए तो परलाइट जो है ये एक वोल्केनिक ग्लास होता है, है ना। Perlite is a volcanic glass that is crushed and heated to create light weight. Light weight create करने के लिए हम लोग क्रश करते हैं और हीट करते हैं। और ये जो, अ, हमारा मटी एग्रीगेट था जो बनता है, जो पार्टिकल्स होता है वो पोरस होता है, that are used as a horticulture medium. Horticulture medium में यूज़ किया जाता है और बिल्डिंग इंसुलेशन मटेरियल के तौर पे भी जो है इसका यूज किया जाता है। It is a excellent insulator, है ना, एक्सीलेंट इंसुलेटर होता है, फायर रेजिस्टेंट होता है and has low thermal conductivity जो है आपका होता है। वही अगर बात किया जाए वर्मीकुलाइट का, तो वर्मीकुलाइट जो है ये मिनरल्स होते हैं that is mined from deposit of various countries around the world. अलग अलग जगह पे ये जो है डिपॉजिटेड होते हैं, है ना, ये मिनरल, और उसको जो है क्या किया जाता है, वहाँ से कलेक्ट किया जाता है और माइंड किया जाता है। It is expanded by heating. Heating के कारण से क्या होता है, एक्सपैंड होना स्टार्ट करता है और इसको रैपिडली कूल करते हैं, ठंडा करते हैं, ताकि हम लोग जो है लाइट वेट जो है क्रिएट किया जा सके। ये पोरस मटेरियल जो है या पार्टिकल जो है बन जाता है, और जब पोरस पार्टिकल बन जाता है तो इसका यूज़ जो है इंसुलेशंस, हॉर्टिकल्चर्स और कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। प्यूमिक के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, उसके बारे में ज़्यादा बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। I hope कि ये चीज़ें आपको जो है समझ में आया हो। ओके, तो देखो यहाँ पे जो ये आप पिक्चर देख रहे होगे ये आपका प्यूमिक है, है ना। जो प्यूमिक आपका जो, अ, लाइट वेट एग्रीगेट था वो आपका यहाँ पे जो है ये दिया गया है। ये आपका जो है एक्सपेंडेड क्ले है, है ना। ये क्या है, एक्सपेंडेड क्ले का ये Pictures है। ओके, उसके बाद ये आपका जो है आपका, अ, जो वर्मी, अ, कुलाइट था वो आपका ये आपका फिगर है। उसके अलावा ये आपका बात किया जाए तो ये आपका, अ, अ, फिगर है आपका परलाइट का, है ना। परलाइट का ये परलाइट जो था मटेरियल्स वो है आपका। उसके बाद ये आपका जो है एक्सपेंडेड सेल्स का है, एक्सपेंडेड सेल, तो ये आपका फिगर है। तो ये फिगर भी मैंने आपको बता दिया।
इससे आपको जो है समझ में आएगा कैसे बनता है, वो मैंने आपको बता दिया। आई होप कि अगर इस पे बेस्ड अगर आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं या यही क्वेश्चंस अगर आपके एग्जाम्स में आ जाते हैं तो आप डेफिनेटली इसे जो है बना पाओगे। लेकिन ये क्वेश्चन जो है आपका दो नंबर में पूछा था, हो सकता है कि आप सात नंबर में पूछ दे, सात नंबर में पूछ देगा तो आप पूरा लिख दीजिएगा, दो नंबर में पूछेगा तो किसी दो या चार का नाम बस लिख कर उसको एक्सप्लेन नहीं करना है, बस नाम लिख कर छोड़ देना है। ज़्यादा देखो आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। यहाँ पे सेमेस्टर एग्जाम में ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, जितना पूछे उतना जवाब दो। अपना ज़्यादा दिमाग लगाओगे, जो कॉपी चेक करेगा वो भी अपना दिमाग लगाएगा और कहेगा कि पप्पू तू तो ज़्यादा बना लिया, अब रुक रुक तुमको कम करना पड़ेगा। तो ना अपना ज़्यादा दिमाग लगाओ, जितना बोले उतना करो, उससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, बाकी अगर कोई डाउट्स रहता है तो आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.